नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने किचन में। आज मैं आप सबको बताने वाली हूँ गट्टा बना के उसको स्टोर करने का तरीका। जी हाँ दोस्तों, आप गट्टे को स्टोर कर सकते हैं कम से कम दो महीने के लिए भी, ये ख़राब नहीं होते, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इसके लिए मैंने ये दो कटोरी भर के बेसन ले लिया है। अब इसमें हम कुछ फ्लेवर ऐड करेंगे। सबसे पहले मैंने डाल दी है एक चम्मच अजवाइन, उसको क्रश करके डाल दिया हाथ से। एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर, ये दरदरा कुटा हुआ है, बहुत ज़्यादा बारीक आपको इसको नहीं करना। आधी चम्मच के जितना हमने इसमें हींग डाला है। हींग हमारे पेट के लिए भी अच्छा रहता है और बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर भी आता है। आधी चम्मच से भी कम हल्दी, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च, ये कश्मीरी लाल मिर्च डालिए, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। स्वाद के अनुसार नमक और आधी चम्मच जीरा। एक चम्मच ये डाल दी हमने कसूरी मेथी और दो बड़े चम्मच इसमें डालेंगे हम तेल। तेल गट्टे को अंदर से मॉइस्ट रखने में हेल्प करता है और जो हम इसको लंबे टाइम तक स्टोर करेंगे, उसमें भी ये प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। सभी मसालों को और तेल को अब बेसन के साथ हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है। आप एक दो मिनट लगा के पूरे बेसन के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि हर कण पे तेल अच्छे से लग जाए। अगर आपको बेसन सूखा सूखा लग रहा है तो आप इसमें एक चम्मच घी या तेल और ऐड कर सकते हैं। आप इस तरह से मुट्ठी बाँध के देख लीजिए। अगर मुट्ठी बंद रही है मतलब ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा आपको इसमें मोयन चाहिए और बहुत कम भी नहीं होना चाहिए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक सेमी सॉफ्ट डो लगा के तैयार करेंगे। बेसन को आपको बहुत ज़्यादा टाइट या बहुत ज़्यादा नरम नहीं गूँथना है। अगर ये बहुत ज़्यादा टाइट हो गया तो फिर जो हमारे गट्टे हैं वो तेल में जाते ही या फिर पानी में जाते ही फट जाएँगे। बेसन थोड़ा सा चिपकता है हाथों पे तो आप थोड़ा थोड़ा तेल भी लगा सकते हैं हाथ पे इस तरह से। और जो हमने इसमें फ्लेवर डाले हैं, इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। गट्टे की सब्ज़ी सभी को पसंद आती है, वैसे तो ये राजस्थान की स्पेशलिटी है, लेकिन किसी भी जगह आप इसको बना के खाएँगे, आपको पसंद ज़रूर आएगी। अब इसको हम चार पांच भागों में इस तरह से डिवाइड कर लेंगे। आप चाहें तो थोड़ी देर के लिए इसको 10-15 मिनट के लिए रेस्ट पे भी रख सकते हैं। और चकले को थोड़ा सा पहले चिकना करके, हाथों को चिकना करके अब इसको इस तरह से लंबाई में बढ़ा लेंगे, क्योंकि हमें इनको बॉईल करना है।
बढ़िया सी हम इस पर सेप देंगे ताकि जो हमारे गट्टे हैं वो देखने में भी अच्छे लगें। और देखिए कितनी साइन आ गई है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें ये सारे बना के रख लेने हैं। साइड में मैंने कढ़ाई में पानी पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया है। जब तक हम इनको तैयार करेंगे तब तक पानी में भी उबाल आ जाएगा। अभी आप देख सकते हैं बेसन बिल्कुल भी हाथों पे चिपक नहीं रहा है। पहले इस तरह से हाथ से थोड़ा सा बढ़ाएँगे, उसके बाद चकले पे रख के इस तरह से इसको लंबा कर लेंगे। और दोनों तरफ़ से इसको हल्का सा प्रेस करके चिकना कर लेंगे। इधर पानी में भी अच्छा सा उबाल आ गया। अब जो हमने तैयार किए हैं गट्टे, इनको इस तरह से कढ़ाई में डाल के इनको कम से कम आपको पंद्रह मिनट ज़रूर उबालना है। गैस का फ्लेम हमें हाई पे ही रखना है और इनको उबलने देना है। जैसे जैसे ये उबलेंगे, पकेंगे, ये अपने आप तैर के ऊपर आ जाएँगे और इनमें बबल्स आ जाएँगे। देखिए यहाँ पे कलर भी चेंज हो गया है गट्टे का। पानी अगर आपको लगे कि कम हो गया है तो आप थोड़ा सा इसमें आधा गिलास गर्म पानी करके दोबारा से भी ऐड कर सकते हैं। पानी में लगातार उबाल बना हुआ है और इस पर देखिए बबल्स आने शुरू हो गए हैं। सभी गट्टा पे ऊपर आप देखेंगे तो फूला फूला दिखाई देगा। ये इंडिकेशन है कि जो हमारे गट्टे हैं वो अंदर तक अच्छे से पक गए हैं। या तो आपको इनको पंद्रह से सत्रह मिनट तक उबलने देना है या फिर आप इस तरह से पहचान कर सकते हैं। और मुझे भी यहाँ पे सोलह सत्रह मिनट हो गई हैं इनको उबालते हुए। अब मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और अब हम इनको निकाल के थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे। देखिए कितने बड़े बड़े फूल गए हैं ये। साइज़ में भी डबल के लगभग हो गए हैं। और जो ये पानी बच गया है, इसको आप किसी भी सब्ज़ी बनाने में या आटा वगैरह गूँथने में यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही फ्लेवरफुल है ये पानी। कितने सारे मसालों का इसमें फ्लेवर है। यहाँ पे गट्टे ठंडे हो गए हैं। अब इनको हम छोटा छोटा काट लेंगे। और देखिए कितनी आसानी से कट रहे हैं। ये अंदर तक बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। बिल्कुल ज़ोर नहीं लग रहा है इनको काटने में।
सारे हमें इसी तरह से काट काट के रख लेने हैं। ये ठंडा होने के बाद ही आप इनको काटिए। अगर आप इसको गीला गीला काटेंगे तो फिर इनका टूटने के चांसेस रहते हैं। एक जैसे साइज़ के सारे गट्टे मैंने काट लिए हैं। अब हम कढ़ाई में करेंगे तेल गरम और इनको एक बार फ्राई करेंगे, क्योंकि हम इनको स्टोर करेंगे इसलिए मैं इनको फ्राई कर रही हूँ। अगर आप इनसे अभी तुरंत सब्ज़ी बना रहे हैं तो आप इनको बिना फ्राई किए भी सब्ज़ी बना सकते हैं। और एक बार में तेल में जितने गट्टे आ जाएँगे उतने डाल के इनको फ्राई कर लेंगे। जितने गट्टे हमने बनाए हैं इससे चार से पाँच लोगों के लिए आराम से चार पाँच बार सब्ज़ी बन सकती है। और अगर इस तरह से आप इनको फ्राई करके रख देंगे, पहले से ही बना के रख देंगे तो बहुत ज़्यादा आपका काम आसान हो जाएगा सब्ज़ी बनाने का। अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इनको फ्राई करना है। यहाँ पे इनको कच्चा नहीं छोड़ेंगे हम, नहीं तो जल्दी ख़राब होने के चांसेस होते हैं। फ्राई करने के बाद ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। और आप इनको चाहें तो ऐसे भी बच्चे स्नैक्स के रूप में भी खा लेते हैं। और बारी बारी से इसी तरीके से हमें अपने सारे गट्टे फ्राई कर लेने हैं। अच्छे गरम तेल में ही हमें इनको फ्राई करना है। वैसे तो देखिए हमारा गट्टा पका हुआ है, लेकिन हम इनको लंबे टाइम तक स्टोर करने वाले हैं, इसलिए इनको फ्राई करना ज़रूरी है। अगर आप कम टाइम के लिए, जैसे 10-15 दिन के लिए इनको स्टोर कर रहे हैं तो आप इनको उबालने के बाद काट के किसी भी एयर टाइट डब्बे में भर के फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। बिना फ्राई किए भी इनको फ्रिज में रखा जा सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक मैं आपको सजेस्ट करूँगी ना रखें आप। अगर इनको ज़्यादा देर के लिए, ज़्यादा दिनों के लिए आपको रखना है तो आप इनको फ्राई करके ही रखिए। ये वाला बैच भी फ्राई हो गया। ये जितने एक बार इस चम्मच में आप झारा में देख रहे हैं, इतने ही गट्टे एक बार में बहुत रहते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए, चार पांच लोगों के लिए। तो सारे गट्टे हमारे फ्राई हो गए। जल्दी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसे आप स्टोर करे हुए गट्टे से मज़ेदार सी सब्ज़ी बना सकते हैं, वो भी मिनटों में। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।